वंदे दोस्तों, Vakshi के समृद्ध भारत विजन के अंतर्गत मैं वरुण कुमार आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम नवजात शिशु से लेकर छोटे बच्चों की हम बात करेंगे। देखिए, सर्दी ज़ुकाम होता है, Vakshi ने एक वीडियो बनाई हुई है। अगर बड़े जो भी बंधुजन हैं जिनकी उम्र 10 साल से ऊपर है, या आप समझिए आठ आठ नौ साल से भी ऊपर है, तो उनको सर्दी ज़ुकाम मैनेज करना फिर भी थोड़ा आसान हो जाता है, क्योंकि बच्चे सोच सकते हैं, समझ सकते हैं। जब छोटे बच्चे होते हैं, जैसे मेरी गुड़िया अभी एक साल की है, तो उसको अभी कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले जैसे ही सीज़न चेंज हुआ तो ज़ुकाम और खांसी हुई। कैसे हमने उसको टैकल किया, थोड़ा सा अनुभव के माध्यम से जानते हैं। एक चीज़ जिसके ऊपर आप थोड़ी सराहना कर सकते हैं वो ये कि बच्चे की उम्र एक साल है, लेकिन आज तक हमें उसे कोई भी एलोपैथिक दवाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ी। राइट फ्रॉम प्रेगनेंसी अब तक एक साल गुजर गया है, बच्ची को एक बार बुखार हुआ सीज़न चेंज होते ही, बिना दवाई के बच्ची का ये बुखार जो है ठीक किया गया। खांसी ज़ुकाम अगर होती है तो आपका रसोई दुनिया का सबसे बढ़िया औषधालय है। मैं ये नहीं कहता कि एलोपैथिक दवाइयाँ इस्तेमाल ना करें, ज़रूरत पड़ने पर हो सकता है कि उसकी ज़रूरत पड़े, लेकिन जिस तरीके से आज के समय पे हम बच्चों के अंदर एंटीबायोटिक्स और पेन किलर्स बिना कुछ सोचे समझे डाले जा रही हैं, कभी भी ये दवाइयाँ इस तरीके के लिए बनती नहीं। तो आज समझेंगे हमारा रसोई घर इतना बेहतरीन है, उसमें कौन-कौन सी ऐसी औषधियाँ हैं जो अगर पास के ऑर्गेनिक स्टोर से आप प्योर ले आएँ तो अपने घर में नवजात शिशु से लेकर जो बड़े बच्चे हैं उनको खांसी ज़ुकाम में आपको दवाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपने अनुभव में एक साल तक के बच्चे का बुखार भी, खांसी ज़ुकाम भी कैसे ठीक किया गया, आज की वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। तो अनुभव के आधार पे मैं आपको अपना उदाहरण देता हूँ और समझिएगा कि उसको किस तरीके से कैसे टैकल किया गया, उसी तरीके से हम थोड़ा बहुत अपने घर के अंदर भी प्रयोग कर सकते हैं। तो बच्ची को हम सुबह से शाम तक बेसिकली जो ये बुखार आने की कई बार रीज़न होते हैं, ज़रूरी नहीं सीजनल चेंज हो, कई बार जब बच्चा बहुत ज़्यादा थक जाता है या स्ट्रेस में होता है तो उसके कारण भी बुखार वायरस ऐसा हो जाता है, मौसम चेंज होता है। तो बच्ची को हम शहर से बाहर लेकर गए एक दिन के लिए और उस दिन काफ़ी हेक्टिक था, 11-12 घंटे तक बच्चा जो था साथ में चलता रहा, कभी धूप में जा रहा है कभी, तो कई बार क्या होता है मौसम के परिवर्तन के कारण बच्चे को बुखार आ जाता है। तो ऐसा करके बच्चा जो है, हालांकि बच्चे की इम्यूनिटी बहुत अच्छी है जो डेवलप हमने बचपन से की हुई है, लेकिन उसके कारण बच्ची को बुखार डेवलप हुआ। अब बच्ची को जब बुखार डेवलप होने लगता है तो जब छोटा बच्चा होता है जो 5-6 महीने का होता है, उसको बुखार, खांसी, ज़ुकाम होने से पहले बच्चे में हल्का चिड़चिड़ापन, थकावट ये होने लग जाती है। आप समझ नहीं पाते हैं, आपको लगता है, हमें भी लग रहा था, हमें लग रहा था बच्चा इतना परेशान क्यों हो रहा है, रो क्यों रहा है या दुखी क्यों हो रहा है, तो ये हमें समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन वो अगले दिन सुबह तक हमें क्लियर हुआ, क्योंकि बुखार आने से पहले बच्चा परेशानी अपने अंदर जो है जैसे थकावट महसूस करने लग जाता है, शरीर उसका टूटने लग जाता है। तो ये होके जो है, एक मैं आपको प्री सिम्टम बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के घर में, मतलब लोगों के घर में 6 महीने का जब बच्चा होगा तो आपको पता हो कि बुखार, खांसी, ज़ुकाम से पहले हल्का सा प्रक्रिया, और ये नॉर्मल चीज़ है जो होती है।
खैर कोई बात नहीं, पूरी रात हम बच्चे के साथ में थोड़ा सा रहे, हम समझ रहे थे कि भाई कभी कुछ खिलाने की कोशिश कर रहे थे, क्या बच्चा भूखा तो नहीं है, कुछ है। ऐसे केस में एक चीज़ सीखने लायक ये है, ज़बरदस्ती बच्चे के साथ बिल्कुल मत करें। आपको पता नहीं चल रहा छः महीने का बच्चा है, परेशान क्यों है। अगर भूख लग रही होगी आप दूध उसके पास में रखेंगे, बच्चे का पीने का मन होगा तो वो पिएगा, पीने का मन नहीं होगा तो ज़बरदस्ती बिल्कुल मत करिए। कुछ खाने का मन होगा, बच्चे को भूख लग रही होगी तो खाएगा, नहीं खा रहा है तो ज़बरदस्ती मत करिए। बच्चे के साथ में केवल मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, जैसा भी आपका लगाव है वो केवल करते रहिए, इतना ही आप कर सकते हैं। रात में जब बच्चा बार बार रोता था तो हमें थोड़ा सा लगा पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन सुबह तक अपने को थोड़ी क्लैरिटी आई, क्योंकि सुबह तक बच्चे को बुखार डेवलप होने शुरू हो गया। तब हमें समझ में आया कि पहले दिन जो हेक्टिक शेड्यूल रहा उसके कारण कहीं ना कहीं टेम्परेचर वेरिएशन के कारण बच्चे को बुखार डेवलप हो रहा है। अब बुखार डेवलप होते ही हम गलती कई बार क्या करते हैं, तुरंत हम डॉक्टर के पास लेकर भागते हैं। ज़रूरत नहीं है। बच्चे का कोई भी एक्सट्रीम केस जब होता है तब इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाना ज़रूरत बनती है। नॉर्मली अगर 101 तक हम मानकर चलते हैं, 101 डिग्री तक या हद से ज़्यादा 102 डिग्री भी, अब जैसे हमें थोड़ा सा हमें लगता है कि एक्सपीरियंस अब गेन हो गया है, तो 101 डिग्री तक बुखार जो होता है उसमें आपको कुछ नहीं करना, केवल बच्चे को रेस्ट देना है। तो अगले दिन सुबह तक जो था बच्चे को बुखार डेवलप हुआ, 101 डिग्री तक था। क्योंकि जो मैंने पहले वीडियोस बनाई हुई है, मैं इस दौर से गुजरा हुआ हूँ, पिछले पाँच साल से मैंने कभी बुखार, खांसी, ज़ुकाम में, अभी भी आप देख रहे हैं तो हल्का सा मुझे ज़ुकाम है, दो दिन पहले टेम्परेचर वेरिएशन से थोड़ा सा हुआ था, लेकिन दवाइयों की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती, हम रिकवर हो जाते हैं बिना दवाइयों के, क्योंकि आदत नहीं डाली। तो ऐसे ही बच्चे के अंदर क्या हुआ, सुबह जब बुखार डेवलप हुआ तो बुखार डेवलप होने पे बच्चे को भरपूर रेस्ट कराया गया। जब बुखार बच्चे को कभी भी इस तरह से डेवलप हो तब आप ये कर सकते हैं, नॉर्मल जो पानी होता है उस पानी के अंदर जो कपड़ा होता है, एक नॉर्मल कपड़ा, उसको भिगोइए, अच्छे से निचोड़िए और ऐसे कपड़े को हल्का हल्का लगाकर हम बुखार को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर ये भी बच्चे को सुहावना लगे तो एक बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जो बच्चे की बॉडी होती है ना वो अपने आप रिकवर कर रही होती है, अगर हम ज़बरदस्ती उसके साथ में ना करें। कभी भी बीमारी में बच्चे के, छोटे बच्चे तो बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे तरीके से वायरस को, बुखार को टैकल करते हैं, तो हमें उनके साथ ज़बरदस्ती किसी भी तरह की करनी कोई आवश्यक होती ही नहीं। सबसे आसान तरीका इसमें ये है। तो हम जब बच्चे को इस तरह का, अब इस बार थोड़ा ट्रिकी मेरे लिए लर्निंग एक्सपीरियंस ये था, क्योंकि जब मुझे बुखार होता था तो मैं हल्का पानी वगैरह पट्टी लगा लेता था, बच्चा इस वक्त जो है वो पानी की पट्टी भी नहीं लगवा रहा, तो अब वो बुखार जो है वो 101 डिग्री पे बना हुआ है। हमें चिंता ये है कि हम थर्मोमीटर लगाकर ये देख रहे हैं कि अगर 102 तक ये पहुंचेगा तो फिर हमें पैरासीटामोल देनी पड़ेगी। आप समझ रहे हैं? हालांकि ज़रूरत नहीं पड़ी, 102 डिग्री तक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, 101 डिग्री तक बुखार था। अगर बुखार 102 डिग्री को पार करता है तो छोटे बच्चों के लिए मार्केट में क्या आता है, पैरासीटामोल सिरप आता है।
इसके ऊपर डोसेज लिखी होती है। इसकी भी मैं आपको डोसेज बता देता हूँ, क्योंकि हम पैरासीटामोल सिरप ले आए थे इमरजेंसी के लिए। अगर 102 डिग्री को पार करेगा तो बच्चे को हमें पैरासीटामोल देना पड़ेगा, 101 डिग्री तक है तो पैरासीटामोल देने की इतनी आवश्यकता नहीं है। तो ऐसे केस के अंदर बच्चे का 101 डिग्री तक गया। पैरासीटामोल का जो नॉर्मल सिरप आता है उसके ऊपर डोसेज लिखी होती है। वैसे नॉर्मली अगर ड्रॉपर आता है तो मुश्किल से एक एम एल से दो एम एल तक दिन में तीन बार बच्चे को आप दे सकते हैं, ये उसकी डोसेज होती है। अगर 102 डिग्री को टच करे तो। आपको बहुत ज़्यादा लग रहा है आप 101 डिग्री में भी हल्का फुल्का शुरू कर सकते हैं। कभी बच्चे को बुखार 100 डिग्री तक हो तो ऐसे में तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। तो बच्चे को बुखार हो रहा था, अब बुखार होता है तो बच्चे के शरीर में दो तीन चीज़ें होंगी। जब बुखार होगा बच्चे को, एक तो बच्चे के शरीर में दर्द होना शुरू हो जाएगा, है ना, और दर्द होगा तो बच्चा कराएगा, उसको दिक्कत भी होगी। आप थोड़ा सा बच्चे के हाथ पैर हल्के दबा सकते हैं, थोड़ा उसको आराम कर सकते हैं, उसको सहला सकते हैं। बॉडी का टच जो होता है ये बच्चे को बहुत आराम देता है, ये चीज़ है। अब बच्चे को भूख भी बहुत ज़्यादा नहीं लग रही क्योंकि बच्चा बीमार है। इस समय पे ध्यान रखिएगा, जितना हो सके बच्चे को आराम से केवल रेस्ट कराइए। उसकी बॉडी का तापमान अपने आप बढ़ रहा है, जो वायरस बाहर से आ रहा है उसके खिलाफ वो फाइट आउट कर रहा है। आप उसकी बॉडी को आराम से उससे लड़ने का पूरा मौका दीजिए, बच्चे को बिल्कुल केयर दीजिए, उसके पास रहिए, उसको सहलाइए। यही एक चीज़ है जो एक कर सकते हैं। हमें थोड़ा सा अनुभव, क्योंकि छोटे बच्चों के केस में डरते हैं, तो इस बार ये भी हुआ क्योंकि बच्चे बहुत ससेप्टेबल होते हैं। एक दिन बुखार रहा, जब डेढ़ दिन बुखार रहा तो हमें भी थोड़ी सी टेंशन हुई, भाई पता चला कि आप अपनी साइंस झाड़ रहे हैं और कल को बच्चे के केस में थोड़ी हो सकता है, माता पिता नहीं मानते, माता नहीं मानती हैं। तो माता जी ने डेढ़ दिन के बाद में हमें कहना शुरू कर दिया कि नहीं भैया अब तो तुम डॉक्टर के पास लेके चलो, डेढ़ दो दिन के बाद में बच्चे के केस के अंदर और ज़्यादा रिस्क नहीं लिया जा सकता। डेढ़ दो दिन के बाद में, क्योंकि फैमिली डॉक्टर है, उनसे मैंने जब सलाह ली तो उन्होंने बड़े आराम से कहा कि दो से ढाई दिन अंदाज़ा तीन दिन तक बुखार को रहता है, आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। 102 डिग्री को पार करे तो आप थोड़ा सा हमें फ़ोन कर लीजिएगा, अदरवाइज़ या पैरासीटामोल दे दीजिएगा, इससे ज़्यादा देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं करने की ज़रूरत नहीं है। और एक्चुअली यही हुआ, दो दिन के बाद में तीसरे दिन की सुबह बच्चे का बुखार अपने आप कम हुआ, बच्चा अपने आप हल्का रिकवर करने लगा और बच्चे को भूख खुल के लगनी शुरू हो गई। आपने क्रम समझा, बच्चे को बुखार हुआ था तो तुरंत बच्चे को पूरा रेस्ट दिया गया, कुछ भी नहीं किया गया। बच्चा इस बार पट्टी भी नहीं लगवा रहा था, केवल उसको सहलाया गया, उसके पास लेटे रहे, उसको सहलाते रहे। दो दिन तक लगातार बुखार रहा, बच्चा कुछ खा नहीं रहा है, तो एकदम बच्चे के अंदर तो कमज़ोरी तुरंत पता चलती है और माता पिता होने के नाते और ज़्यादा डर जाते हैं। तो हमें थोड़ा सा लगता है तो आपको भी लग सकता है, लेकिन तीसरे दिन की सुबह जो है बच्चा अपने आप आराम से रिकवर करता है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बुखार अपने आप ड्रॉप आउट होता है और बच्चे को तीसरे दिन सुबह जो है अपने आप भूख खुल के लगने लगी और बच्चा अपने आप मुस्कुराने लग गया। ये हुआ बुखार का नॉर्मल तरीका, जिस तरीके से प्रकृति ने हमें बनाया है और जैसे हमें करना चाहिए। इसके विपरीत निन्यानवे परसेंट लोग या डॉक्टर्स के पास जब हम जाते हैं, जो हम गलती करते हैं, मुझे लगता है जो मैं कभी अपने बच्चे के साथ नहीं करता और मैं आपको भी रिकमेंड नहीं करूँगा, जैसे ही बुखार होता है हम तुरंत डॉक्टर के पास भागते हैं। डॉक्टर प्रेशर में आता है, प्रेशर में आने के बाद में चाहे सौ का भी बुखार हो वो पैरासीटामोल तुरंत शुरू कर देता है, जिसके कारण बच्चे की इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है और एंटीबायोटिक्स भी कई बार बच्चे के लिए शुरू हो जाती है, which is not at all recommended. तो जितनी कहानी मैंने आपको बताई है ये एक स्वाभाविक क्रिया है जो बच्चे के शरीर में होती है। और याद रखिएगा, बच्चों ने कोरोना वायरस भी हमसे ज़्यादा बेटर लड़ा था। अपने बच्चों को एलोपैथिक दवाइयों के लिए मुरीद मत बनाइए, थोड़ा सा धैर्य अगर रखें। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपके पास में है, अगर कभी ऐसा केस होता है we are there with you. हमारे फैमिली डॉक्टर्स भी पैनल पे आपकी मदद करेंगे। आप बच्चों को एलोपैथिक दवाई ज़बरदस्ती मत दीजिए। हम ये नहीं कह रहे कि इग्नोर करिए, ज़रूरत पड़ती है तो ज़रूर दीजिए, लेकिन थोड़ा सा इन चीज़ों को टैकल घर में करने की कोशिश करिए, मेरा ऐसा मानना है। ये लॉन्ग टर्म में बच्चे की सेहत के ऊपर असर डालेगी। तो ये बात हो गई हमारी बुखार से रिलेटेड। अब सपोज़ कीजिए एक साल का बच्चा, जब उसको बुखार अगले दिन रिकवर होने लगा, लेकिन खांसी जुकाम बच्चे को डेवलप हो चुका था तब तक। अब ट्रिकी फेज़ है, क्योंकि बुखार तो दो दिन में आके बच्चा वायरस से लड़के बाहर आ गया, लेकिन अब जो जुकाम रहने वाला है, जो खांसी उसको थोड़ी बहुत रहने वाली है, ये कम से कम एक से डेढ़ हफ्ते तक रह सकती है। अब आपको समस्या है क्योंकि छोटे बच्चे कई बार, जैसे मेरी बच्ची है वो अंगूठा भी पीती है, तो अंगूठा अगर चूसेगी तो नाक से सांस ले नहीं पाएगी। बच्चा सोना चाहता है। अब आप सोचिए कितना एक साल के बच्चे के लिए कितनी ट्रिकी चीज़ हो गई, क्योंकि जब बच्चा सोने लगेगा तो वो अंगूठा चूसेगा। सांस आप या तो नाक से ले सकते हैं, मुंह से ले सकते हैं। मुंह से आप इसलिए नहीं ले रहे क्योंकि अंगूठा चूस रहे हैं और नाक से सांस आ नहीं रहा क्योंकि बलगम है अंदर शरीर में, तो बच्चा परेशान हो रहा है। परेशान होगा, सोएगा नहीं, सोएगा नहीं तो और ज़्यादा दिक्कत आएगी बच्चे के साथ में। तो इस चीज़ को ट्रिकी कैसे इसको दूर किया जाता है, ये चीज़ जो हमने इस्तेमाल करी है ये बहुत बेहतरीन चीज़ है जो आपको बहुत मदद करेगी। बाज़ार में जब हम जाते हैं तो मिलता है ऑट्रिविन, है ना, एक सिरप होता है, वो नाक के अंदर फ्लश आउट किया जाता है और उससे जो है नाक क्लियर होती है, आप समझ गए। तो वो भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सेफ्टी प्रोफाइल उसका चेक करिएगा आप। बच्चों के लिए एक नेज़ल स्प्रे आता है, अगर आपको लगे बच्चे की नाक के अंदर जो है बलगम जो है वो अच्छे से चला गया है और बच्चे को अंगूठा पीने में और नाक से सांस लेने में दिक्कत आ रही है, तो एक नेज़ल स्प्रे आता है, उसको आप यहाँ पे नाक पे लगाएंगे, पिचकारी उसकी मारेंगे, वो नाक को क्लियर करेगा। ये तरीका उस केस में लगा सकते हैं अगर ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो, नहीं तो नेचुरल तौर से ऑर्गेनिक स्टोर में मिलता है या गौशाला में मिलती है अमृत धारा। क्या करना है, ये अमृत धारा है, ऐसे उंगली ली, खोलने के बाद में इसको आराम से आपने खोला, खोलने के बाद में हल्का सा बस आपने इतना सा टच किया, बच्चे की नाक के इस तरफ, इस तरफ और सीने पे रगड़ दिया, that's all.
आप समझ गए, ये अमृत धारा है। इसको बिल्कुल ऐसे जरा सा लगाया, नाक के इस तरफ, नाक के इस तरफ और सीने पे रगड़ दिया, that's all. आप दिन में तीन बार चार बार भी अमृत धारा लगा सकते हैं, हंड्रेड परसेंट सेफ होती है। क्या होता है ये अमृत धारा? इसके अंदर कपूर होता है, इसके अंदर मेंथॉल होता है और इसके अंदर जो है अजवाइन होती है। ये तीन चीज़ें होती हैं। तो इसको जैसे ही आप इस तरह से लगाएंगे, बच्चे की नाक खुलने में, ये एक तरह की नेचुरल विक्स है विदाउट केमिकल की, आपके घर में होनी ही चाहिए। हमने बहुत वीडियोस बनाई है, फर्स्ट एड का बहुत बड़ा तरीका है, ठीक है जी। तो अगर बच्चे को हल्का फुल्का जुकाम है तो क्या करना चाहिए, दिन में दो तीन बार हल्का सा नाक पे लगाना है। सावधानी क्या रखनी है, प्रैक्टिकल भी हम आपको साथ साथ बता रहे हैं। अगर आपने नाक पे ज़्यादा लगा दी तो एक तो बच्चे को इरिटेशन, क्योंकि एकदम फ्यूम ज़्यादा आ जाएगी, तो ऐसी गलती मत करिएगा, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी लगानी है। और सबसे अच्छा तरीका है पहले खुद लगाइए अपनी नाक पे, ताकि आपको इसकी पोटेंसी समझ में आए और उस हिसाब से बच्चे को लगानी है। कई बार जैसे मैंने पहली बार एक बार गलती कर दी थी, बच्चे को ज़्यादा लगा दी, तो बच्चा छोटा होता है, उसने क्या करा, अपनी नाक के ऊपर ये लगाकर आँख में लगा ली, तो नुकसान कुछ नहीं होगा आँख को, लेकिन इरिटेशन होगी, मेंथॉल है ना, तो ये चीज़ को रोकना है। तो क्या है, बिल्कुल ज़रा सी आपने लगाई और कर दी तो है ही नहीं इतनी, तो फिर बच्चा इधर उधर कहाँ पहुँचेगा। तो बहुत थोड़ी सी लगानी है, दिन में तीन चार बार लगानी है, नाक बच्चे की खुल जाएगी, तो इससे नाक खुल जाएगी। अगर उससे नाक ना खुले तो मैंने क्या बताया, नेज़ल स्प्रे होता है, नेज़ल स्प्रे लिया और नाक में बच्चे के फ्लश कर दिया। सेफ्टी प्रोफाइल चेक कर लीजिएगा, जो भी नेज़ल स्प्रे कपास के केमिस्ट के पास जाइएगा, बोलिएगा जो एक साल के बच्चे के लिए नेज़ल स्प्रे हो, उससे आप बच्चों के नाक के बलगम को आप थोड़ा सा सफाई कर सकते हैं, नाक को खोल सकते हैं। तो इस ज़ुकाम के अंदर एक चीज़ हमने आपको बताई ये, जब बच्चे की नाक थोड़ी खुलने लग जाए तो दूसरी चीज़ जो सबसे बेहतरीन है वो है नासिया। इसे क्या बोलते हैं, पंचगव्य घृत, बहुत वीडियो में हमने बताया। इसमें क्या करना है, अब मैंने आपको दो तरीके बताए नाक खोलने के, एक तो आपको ये हल्का सा ऊपर लगाने का, एक आपको बाज़ार का अगर स्प्रे आता है, लेकिन it's a medicine. <coughs> आपको लगता है कि मुझे एलोपैथिक में कुछ देना नहीं है, तो नेचुरल एक और चीज़ है, इसे क्या बोलते हैं, पंचगव्य घृत। क्या करना है, गर्म पानी की कटोरी ली, वैसे तो मैं तो इसे यूज़ करता हूँ। ये क्या है, स्टीमर और वेपराइज़र। अब हमें अगर खांसी जुकाम होगा तो हम क्या करेंगे, सर्दियों में स्टीम लेंगे। छोटा बच्चा एक साल का स्टीम भी नहीं लेता है, बहुत मुश्किल फेज़ होता है ये बच्चों के साथ में, इसीलिए अपने साथ अनुभव मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। ये सारी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ मैक्सिमम फेल हो गई थी, तो इसीलिए ये एक पास हुई है अभी तक। हम गिनते भी जाएंगे कि हमारा पास क्या क्या हुआ है। तो पहला स्टेप केवल ये पास हुआ बच्चे में, है ना। अब क्या होता है, ये स्टीमर होता है जो जिससे हम स्टीम लेते हैं, तो बड़ों के लिए तो ये काम करता है, बच्चों के लिए इसकी खास बात क्या है, इस स्टीमर के अंदर ऊपर है, आपने इसके अंदर से कांच की जो है, ये देखिए जैसे ये पंचगव्य घृत है, इसमें से ये कांच की शीशी निकलेगी और ये ड्रॉपर निकलेगा, ठीक है जी। तो आपने ये स्टीमर पे रख दिया, स्टीम से ये क्या हुआ, अंदर का घी पिघल गया, आपने इसमें ड्रॉपर डाला, ड्रॉपर को भरा, बच्चे की नाक में दो दो बूंदें डाल दी।
ये जिस बच्चे की नाक में हर रोज़ रात को डल रहा हो उस बच्चे को खांसी जुकाम होना ही बहुत मुश्किल है। थोड़ा आलस की वजह से मैं अपने बच्चे को नहीं डाल पाया। शुरू के छः महीने तो मैंने लगातार डाला था। अब सर्दियाँ आएंगी तो स्टीमर हमारे घर में बेड के बाजू में होता है। नॉर्मली मैंने पिछली सर्दियों में क्या किया था मैं बता रहा हूँ। स्टीमर मैंने अपने घर के बाजू में रखा था जब बच्ची की उम्र मात्र तीन चार महीने थी, तो हमने क्या करा था, स्टीमर पे इसको रखते थे, पाँच मिनट में पिघल जाता। हर रोज़ रात को दो दो बूंदे बच्चे की नाक में डालते थे, क्योंकि उस समय पे मुझे पिछली सर्दियों में, अब जो सर्दियाँ आ रही है उससे पिछली सर्दियों में अपने को ये रिस्क था कि बच्चा बहुत छोटा है और मैं ये चाहता था कि इसको खांसी ज़ुकाम ना लगे। तो विश्वास कीजिए उस समय पर ये एक चीज़ थी जिसने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। बच्चे को खांसी ज़ुकाम भी नहीं होने दिया था तीन चार महीने, बच्चे की बौद्धिक क्षमता भी, मेधा शक्ति भी बढ़ी थी और बहुत बेहतरीन काम इसने किया था। तो ये क्या है, पंचगव्य घृत, ये प्रिवेंट करता है खांसी ज़ुकाम होने से और बौद्धिक बल बढ़ाने से बच्चे के। तो ये चीज़ अच्छा काम करती है। तो अब ये दो चीज़ें जो है ये बच्चे के लिए काम आ सकती हैं, बचपन में ही बच्चे को अपन डाल सकते हैं, ये चीज़ है। अब समझिए, अब तीसरी चीज़ और क्या दे सकते हैं बच्चे को। अब बच्चा बुखार बुखार से चलो अब रिकवर हो गया, वो खाना चाहता है, बच्चे को खाने में क्या दें? सर्दी ज़ुकाम जब बच्चे को हो गया, चलो आपने नाक को थोड़ा सा खोल दिया, अब अंदर बलगम है, अंदर बलगम को कैसे निकालोगे, बाहर कैसे निकालोगे? या तो बाज़ार में जाओगे, बाज़ार के अंदर आते हैं कफ सिरप। जैसे इस केस के अंदर मुझे जो रिकमेंडेशन बाज़ार में जो डॉक्टर ने दी थी, क्योंकि डेढ़ हफ्ते का समय रहने वाला है, बच्चे के अंदर बलगम है, निकालें कैसे? तो नेचुरल मैं काफ़ी देर से सोच रहा था कि मैं बच्चे को क्या खिलाऊं। फॉर्चुनेटली मेरे हाथ में कुछ चीज़ है जो मैं बच्चे को अभी खिला रहा हूँ, लेकिन मैंने दो दिन उसको अब एलोपैथिक एक सिरप दिया था। उस केस में मैंने क्या दिया, एक आता है लिवोसैल्ब्यूटामोल, ये एक सिरप आता है बच्चे का। ये बच्चे को अगर खांसी ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो जाए तो आप आयुर्वेदिक पे उस समय पे नहीं रह सकते, तो लिवोसैल्ब्यूटामोल जो है ये एक सिरप आता है जिसको दिन में आप आधा आधा चम्मच तीन बार दे सकते हैं बच्चे को खांसी ज़ुकाम निकालने में। तो जब बच्चे को खांसी बहुत ज़्यादा हो रही थी और मुझे लग रहा था कि शायद मैं इससे कंट्रोल नहीं कर पाऊँगा, तो मैंने दो दिन बच्चे को वो सिरप दिया। जैसे ही वो कंट्रोल हुई हमने उसको सिरप को रोक दिया, मेडिसिन एक्स्ट्रा नहीं देनी चाहिए। और हमने शुरू क्या किया वो समझिएगा, ये रहा हनी और ये रहा सीतोपलादी चूर्ण। तो अभी मैं अपने बच्चे के लिए क्या कर रहा हूँ, एक साल के बच्चे के लिए आधा चम्मच तक सीतोपलादी कटोरी ली, आधे से एक चम्मच सीतोपलादी, उसके साथ में शहद एक दो चम्मच अच्छे से घोटोला और वो मतलब घोला, और उसके बाद में उंगली से लिया और बच्चे को चटा दिया, that's all. अब लगातार मेरे बच्चे को मुझे पता है कि हल्का हल्का बलगम है शरीर के अंदर, समय के साथ वो निकलेगा। तो दिन में अब दो तीन बार क्या कर रहा हूँ मैं, शहद के साथ में सीतोपलादी जो है वो बच्चे को चटा रहा हूँ। अब सीतोपलादी जो है वो एक डेढ़ हफ्ता ही इस्तेमाल हो सकता है, मतलब उससे ज़्यादा कहीं पे रिकमेंडेड नहीं है कि लंबे समय तक हम इस्तेमाल करें। तो अब मैं अपने बच्चे की इम्यूनिटी को, अब क्या है वो दो तीन दिन में अब बुखार भी हुए ख़त्म हुए हो गया दो तीन दिन, तीन चार दिन से ज़ुकाम भी ख़त्म हो गया, खांसी भी अब ख़त्म हो गई है, सारी चीज़ें हमने बच्चों को बचा लिया। अब मेरे पास दायित्व तो क्या है कि मुझे बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ानी है।
बिकॉज़ अब दोबारा मुझे अब सर्दियाँ आ रही हैं तो एक बार तो बच्चा अब चलो गलती से वायरस आ गया, मतलब ऐसा कोई प्रिकॉशन तो रखते ही हैं कि इधर उधर का ठंडा पानी वगैरह कुछ ना पिए बच्चा, फिर भी आ गया। अब पूरी सर्दियाँ मुझे उसकी गुजारनी है। अब एक साल के बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ाऊँ कैसे? एक तो इम्यूनिटी, नेचुरल इम्यूनिटी इस वायरस के दौरान उसकी बढ़ चुकी है, क्योंकि वायरस के दौरान अगर आपने एलोपैथिक मेडिसिन का यूज़ को कम किया और नेचुरल तरीके से बच्चे को रिकवर होने का मौका दिया है तो बच्चे में एंटीबॉडीज़ डेवलप हो चुकी हैं एलर्जन के अगेंस्ट। लेकिन अब मुझे बच्चे के लिए एक अच्छा तंत्र चाहिए जिससे मैं बच्चे की इम्यूनिटी को बढ़ा सकूँ एक साल के लिए। तो जो प्रयोग मैं करने वाला हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको ठीक लगे आप घर में प्रयोग कर सकते हैं। रिकमेंडेशन कहीं पे दी हो नहीं दी हो मैं जानता नहीं हूँ, मेरे केस के अंदर मैं ये बच्चे के साथ में करने वाला हूँ। आपको लगता है तो आपको ठीक लगता है तो आप भी कर सकते हैं। तो मैं करूँगा क्या वो समझिएगा। अब आप, ये है खाली जार, ठीक है जी, कांच का मैंने खाली जार लिया। मैं इसके अंदर अब बच्चे की मुझे नेचुरल इम्यूनिटी को और बिल्ड करना है और एक साल का बच्चा है। नॉर्मली क्या है कि मैं बच्चे को थोड़ा बहुत आंवला गिलोय पानी में मिक्स करके सुबह सुबह जब खुद पीता हूँ तो बच्चे को थोड़ा सा पिलाता हूँ, लेकिन बच्चा ज़्यादा पीता नहीं है। तो अब बच्चे को हमें ऐसी चीज़ देनी है जो अब क्योंकि एक साल का बच्चा हो गया है तो उसकी इम्यूनिटी भी डेवलप हो जाए, नुकसान भी ना करे। तो प्रयोग क्या करने वाला हूँ वो मैं बता रहा हूँ। ये हो गया खाली जार, इसके अंदर मैं डालूंगा सबसे पहले आपका एक चम्मच गिलोय। इस खाली जार में एक चम्मच डालूंगा मैं गिलोय का। उसके बाद में मैं डालूंगा आधा चम्मच तुलसी पाउडर, ठीक है जी। पहले इस खाली जार में एक चम्मच तो डालूंगा गिलोय का पाउडर, आधा चम्मच डालूंगा मैं तुलसी पाउडर, उसके बाद में डालूंगा एक चम्मच दालचीनी का पाउडर जो श्रीलंका की सिनेमन पाउडर है, ठीक है जी। उसके बाद में मैं इसके अंदर डालूंगा आधा चम्मच आंवले का पाउडर, इसमें डालूंगा मैं एक चम्मच ड्राई जिंजर पाउडर, ठीक है जी। और इसके अंदर डालूंगा मैं ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा, मतलब आप समझिए तो मुश्किल से चम्मच की टिप जितना काली मिर्च का पाउडर। तो ये जितनी कंपोजिशन मैंने आपको बताई है ये सारी चीज़ें मैं इस जार के अंदर डालूंगा। जार में डालने के बाद में अब मैं डालूंगा इसके अंदर शहद। कितना डालूंगा शहद? जितने से टेस्ट जो है वो खाने के बाद सुहावना हो जाए, थोड़ा अच्छा सुहावना हो जाए, उतना शहद अच्छे से डाल के इसको मिक्स करूंगा। अब मुझे कुछ नहीं करना अपने एक साल के बच्चे के लिए। ये जितनी औषधियाँ हैं ये कम से कम दिन में दो बार उसको उंगली से चटाऊंगा। अब ये औषधियाँ, ये जितनी औषधियों के मैंने नाम लिए हैं, ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बच्चे की माँ को प्रेगनेंसी के दौरान आंवला गिलोय पिलाया गया था, इसीलिए हमारे बच्चे की इम्यूनिटी दूसरों के मुकाबले थोड़ी बेटर है, टचवुड।
अब बच्चे को एक साल ऑलरेडी हो गया है जब से उसको औषधियाँ ज़्यादा नहीं दी गई, शुरू के एक साल में आवश्यकता नहीं थी। अब बच्चे को एक साल के बाद में मुझे औषधियाँ देनी शुरू करनी है। औषधि देने का जो सबसे आसान तरीका मेरी बुद्धि में आता है वो मैंने आपको बताया, और ये तैयार करके मैं कल से बच्चे को अपने चटाना शुरू करूँगा। आप समझे? अब देखिए मौसम का भी रोल आता है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तब तक ये जो कॉम्बिनेशन मैंने बताया 99% केस में बच्चे को सूट करेगा। 99% केस में बच्चे को सूट करेगा। और अगर आपको लगता है कि फरवरी के बाद में अभी गर्मियों का सीज़न है जब आप ये वीडियो देख रहे हो और आपको लगता है भाई मुझे अपने बच्चे की वीडियो बढ़ानी है, मतलब इम्यूनिटी बढ़ानी है, तो जितनी प्रोपोर्शन मैंने बताई है इन सब के साथ में गर्मियों में अगर आप ये बच्चे को चटा रहे हो तो इसमें दो चम्मच मुलेठी का पाउडर डाल देना और आंवले का पाउडर मैंने अभी आपको आधा चम्मच बताया उसको एक चम्मच कर देना। आप समझ रहे? सर्दियों में अगर देख रहे हो तो जितना मैंने अभी तक बताया था उतना करना है। गर्मियों में अगर कर रहे हो तो क्या करेंगे हम इसके अंदर मुलेठी के चम्मच तो कर देंगे दो और आंवले का कर देंगे एक चम्मच पूरा। क्यों कर देंगे? क्योंकि इससे इसकी जो तासीर है वो गर्म से थोड़ी न्यूट्रलाइज होकर ठंडी की तरफ हो जाएगी। तो गर्मियों में अगर आप इस तरह की चीज़ चटा रहे हो तो केवल दिन में एक बार थोड़ी सी चटानी है और आंवला और मुलेठी उसके अंदर बढ़ा देनी है, तो बच्चे को सूट करने लग जाएगा। ऐसे करके ये जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ बतानी, ये आप एक साल सवा साल का अगर बच्चा है जिसको खांसी ज़ुकाम जल्दी होता है तो उसको आप दे सकते हो। इससे बच्चे की नेचुरल इम्यूनिटी डेवलप होनी शुरू हो जाएगी। हालांकि मैंने बताया है क्योंकि ये बच्चे की तासीर टू तासीर वेरी करता है, सीज़न टू सीज़न वेरी करता है, तो ध्यान क्या रखना है, इसमें कौन से ऐसे पाउडर्स हैं जो ठंडी तासीर हैं, जो तासीर को ठंडा करेंगे और गर्मियों में बढ़ा देने चाहिए, आंवला और मुलेठी, ठीक है जी। और कौन से ऐसे पाउडर हैं जो सर्दियों के अंदर ज़्यादा लाभदायक है, जो बचे हुए हैं, तुलसी, गिलोय, सिनेमन, ये गर्म होते हैं, ठीक है जी। तो ये मैंने आपको बताया। तो इस तरीके से आप जो कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया है इस तरह के जार में डेवलप करके बच्चे को शहद के माध्यम से आप चटा दीजिए, ये बहुत बढ़िया है। दूसरी बात, जो एक साल का बच्चा है वो थोड़ा-थोड़ा गुड़ खाना शुरू कर देता है। हर रोज़ बच्चे को थोड़ा सा गुड़ जो है वो चाटने के लिए ज़रूर दीजिए, तो उससे क्या है बच्चे का गला साफ होने लग जाता है, खांसी जुकाम होने के चांसेस कम होते हैं और आयरन बच्चे तक पहुंचना शुरू हो जाता है। अब जो सर्दियां आएंगी अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो बच्चे की उम्र कितनी है, डेढ़ साल। बच्चे को सबसे ज़्यादा क्या खिलाया जाएगा, खजूर। खजूर इसलिए खिलाया जाएगा, एक तो बच्चे के अंदर ताकत पहुंचेगी और बच्चे के अंदर जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो नेचुरल तरीके से डेवलप हो जाएगी, तो ये डेवलप किया जाएगा। अब जो एक डेढ़ साल का बच्चा जो है, अब उसके लिए खाने के लिए, अब आप कहेंगे कि बच्चे के चलो अब इतनी बात कर रहे हैं खांसी ज़ुकाम से संबंधित है, बुखार है, तो बच्चे को ऐसे समय पे खाने में क्या दें, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। क्योंकि नॉर्मल खाने के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। ये तो आपको पता ही है कि ठंडी चीज़ें खांसी ज़ुकाम के दौरान बिल्कुल बंद कर देनी चाहिए, दही नहीं हो सकती, दूध भी जो है वो रिकमेंडेड होता है। तो दूध को बनाने का तरीका मैं बता रहा हूँ। दिन में अगर बच्चा तीन चार बार दूध पीता है तो उसमें एक बार दिन में जब रात को एक बार पीता है तब आप क्या कर सकते हो, उस दूध में एक चौथाई चम्मच हल्दी का डाल के बिल्कुल ज़रा सी काली मिर्च डालकर थोड़ी सी अगर आप खांड डालना चाहें हल्की, अदरवाइज़ ज़रूरत नहीं है, ऐसी पी ले तो बच्चा ऐसे ही पी ले, तो वो खांड डालकर आप अच्छे से शेक करें, पकाएं उसको, दूध को ठंडा करें थोड़ा, जैसे बच्चा पीना चाहे उसकी बॉटल में डाल के बच्चे को ऐसा हल्दी वाला दूध थोड़ा पिला सकते हैं। अगर बच्चे को सर्दी ज़ुकाम है तो, क्योंकि एक साल के बच्चे की डाइट दूध से ही पूरी होती है, वो बेचारा इधर उधर कुछ खा भी नहीं सकता, तो ऐसे केस में ऐसा हल्दी वाला दूध रात के समय पे, दिन में जो बाकी दो तीन बार आप दूध दे रहे हो नॉर्मल देना है। इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये कितनी कितनी थोड़ी थोड़ी मात्रा में बच्चे में शुरू करनी है आपने, ताकि आपको एक अंदाज़ा हो कि मुझे अपने बच्चे को कितना देना है। जैसा मैंने बताया, इसमें बच्चे की नेचुरल इम्यूनिटी डेवलप होने में काम करती है, आप बहुत ज़्यादा रोल प्ले नहीं कर सकते। You can just pamper your child, आप उसको आराम दे सकते हैं, थोड़ा शरीर हल्का फुल्का दबा सकते हैं, सहला सकते हैं, बच्चा अपने आप रिकवर होगा। लेकिन जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये धीरे धीरे बच्चे के ऊपर जो है थोड़ा थोड़ा प्रभाव डालती हैं। बहुत एडिमेंट होकर मत सोचिए मुझे देना ही देना है, जो बच्चे को सुहावना लगे ये चीज़ें हैं जो बच्चे को आप खिला सकते हैं। तो ये मैंने आपको बताया जो खांसी ज़ुकाम से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, बच्चे को जब बुखार होगा तो क्या करना है, बच्चे को जब खांसी ज़ुकाम होगा तो क्या करना है, और जब बुखार और खांसी ज़ुकाम से थोड़ा रिकवर हो जाएगा तो उसके लिए जैसे मैंने ये जार के अंदर जो बताया ये उसकी इम्यूनिटी को आगे जाके डेवलप करने में मदद करेगा। बच्चे को खांसी ज़ुकाम के दौरान खाने लायक और क्या चीज़ें जो आप दे सकते हो, मखाना भून के खिला सकते हो। जब बच्चे को हमारे बुखार खांसी ज़ुकाम था तो दिन में बच्चे का खाने का मन नहीं करता, कुछ और टेस्ट नहीं करता, भूख नहीं लगती, मखाना रख दीजिए भुना हुआ, थोड़ा सा नमक डाल दीजिए, टेस्ट से बच्चा खा लेता है। तो मखाना आप बच्चे को खिला सकते हो, वो बच्चा खा सकता है। अब एक और समस्या आती है, बुखार खांसी ज़ुकाम के बाद बच्चा कमज़ोर बहुत हो गया, तीन दिन के अंदर अंदर बच्चे को ऐसा लगा जैसे जितने चीक्स थे और जो शरीर था बिल्कुल ऐसा हो जाता है कि जैसे सारा शरीर में कमज़ोरी आ जाती है, और बुखार के बाद में तो बच्चे के शरीर तक में दर्द रहता है। तो हमने दो चीज़ें और शुरू करी जब अब अब रिकवरी का जो फेज़ चल रहा है, बच्चे के लिए भूख भीगा हुआ मुनक्का रखा हुआ है, तो हर रोज़ सुबह सुबह शाम इस वक्त दोनों टाइम चल रहा है बच्चे का, क्योंकि मौसम सपोर्ट कर रहा है ना अक्टूबर का, तो भीगा हुआ मुनक्के का मतलब क्या है, बच्चे को देते हैं, बच्चा शौक से मुनक्का खा भी लेता है। तो मुनक्का जो है एक साल का बच्चा जो है वो सुबह शाम दोनों टाइम खा रहा है। रिकवरी के फेज़ में अब मेरे को बच्चे को क्या देना है, ताकतवर चीज़ देनी है जो कम खाई जाए लेकिन ताकतवर बहुत हो, तो मैं क्या खिला रहा हूँ। अब रिकवरी जब हो रही है, बुखार के दौरान नहीं आप खिला पाओगे, बुखार के दौरान मखाना खिला दोगे, ठीक है समझ में आ गया। आप हो सकता है थोड़ा बहुत मुनक्का अगर बच्चा खाता हो खिला लो, कोई बात नहीं। अब रिकवरी के बाद में फेज़ में अब आपको बच्चे को वापस ताकतवर बनाना है, because शरीर टूटा हुआ है, दर्द कर रहा है, तो उस केस में बच्चे के लिए पनीर, देसी गाय के दूध का पनीर जो है वो बच्चा खा सकता है। अच्छे से डिश बनाइए, पनीर वाली डिश बनाइए। जैसे हमने अभी दो एक दो दिन पहले पालक पनीर बनाया, तो पालक पनीर में जो पनीर के टुकड़े थे वो बच्चे ने शौक़ से खाए, तो बच्चे को पनीर खिलाया गया। तो पनीर क्या चीज़ है, एक ऐसी चीज़ है जो ताकतवर बहुत है, बच्चा बड़े आराम से खा लेगा और रिकवर हो जाएगा। तो ये चीज़ों के अंदर हमने कुछ चीज़ों में ध्यान रखा जिसके अंदर हमने बच्चे के डाइट प्लान को इस तरह से तैयार किया, खिचड़ी बनाई बच्चे के लिए। अब इस बात में ध्यान रखना है, नॉर्मली हम क्या कहते हैं कि देसी गाय के दूध के अंदर घी डाल डाल के बच्चे को बहुत पिलाओ, जब बच्चे को खांसी ज़ुकाम ज़्यादा होता है तब आप बहुत ज़्यादा घी नहीं दे सकते, अंदर बलगम ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा घी नहीं दे सकते। इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखना है। तो हालांकि ये जो मैंने आपको वीडियो बताई है थोड़ी सी ट्रिकी है, आ, हो सकता है आपके कुछ क्वेश्चंस भी हों, मैं खुद समझ रहा हूँ because ये थोड़ा सा अनुभव के साथ में ही आती है। We have been doing this, हम तो इसको पिछले चार पाँच साल से मैं अपने ऊपर सबके ऊपर प्रयोग कर चुका हूँ, तो थोड़ा एक अनुभव आ जाता है। और पहले की दादी नानी जो बच्चे होते थे, माता पिता होते थे, उनकी सबसे खास बात ये होती थी वो एक्सपीरियंस से सीखते थे। तो मैं आपको एक छोटा सा निवेदन है, डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं एक दूसरा लिंक भी दे रहा हूँ कि आपके घर में अगर आपको बुखार खांसी जुकाम होता है ना, तो आप कम से कम पहले खुद को दवाई एकदम दवाई की तरफ मत भागिए, आप इन नेचुरल चीज़ों से जो है उसको ट्राई करिए। मैंने एक वीडियो बनाई थी बड़ों के अंदर, जब खांसी जुकाम कफ कुछ होता है तो कैसे उसको टैकल करें। Please and please try avoiding medicine. I am not saying कि बिल्कुल ख़त्म कर दीजिए, रखिए अपने बाजू में, इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन जब तब तक मत लीजिए मेडिसिन जब तक ज़रूरत नहीं पड़ती। ये सारी चीज़ें नेचुरल आपकी रसोई में रखिए, ये आपको मदद करेंगी। एक दो बार जब बुखार से आप रिकवर हो जाओगे, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दो लिंक दूंगा जिसमें मुझे जब बुखार हुआ था तीन चार साल पहले से मैं आपको बताता रहा हूँ, and I have not been taking any medicine, allopathic नहीं ले रहे, रिकवर कर रहे हैं। वो वाले आप एक्सपीरियंसेस को अगर अपने घर में अप्लाई करने लग जाओगे ना, तो खांसी ज़ुकाम के अंदर आप सोचिए साल में कम से कम चार पाँच बार है जो खांसी ज़ुकाम ये बुखार होता है हमें, and we take multiple antibiotics. आप कम से कम भी साल के अंदर तीस से पैंतीस दिन एंटीबायोटिक खा रहे हो और शरीर को कमज़ोर कर रहे हैं, हम कुछ और नहीं कर रहे। तो इन चीज़ों से बच सकते हैं, अननेसेसरी खर्चे भी है और शरीर को कमज़ोर करने का काम है जिससे आप बच सकते हो। तो ये वीडियो लिंक आपने देखी है, समझिए, कन्फ्यूजन आएगी मुझे कमेंट में लिखिए, दोबारा मुझे वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ेगी मैं दोबारा बनाऊंगा और ज़्यादा सरल तरीके से समझा सकूँ। नहीं तो इसका प्रयोग अपने ऊपर करना शुरू करिए, पहले बच्चों से पहले अपने ऊपर जब बुखार होता है, खांसी जुकाम होता है, खुद उसको ठीक करने की कोशिश करिए विदाउट एनी मेडिसिन, जल्द से जल्द ठीक करने की कोशिश करिए। और फिर जब आपको उसमें एक्सपीरियंस आने लग जाएगा तो आप बच्चों के केस के अंदर भी इसको टैकल करने लग जाओगे। सीधा पहली बार कई बार बच्चों के टैकल करते हो तो समझ में नहीं आती है चीज़, I can understand. तो ये चीज़ों को आप थोड़ा सा ट्राई करिए, डिस्क्रिप्शन में जो दो लिंक है उनको भी ज़रूर देखिए, समझिए चीज़ों को और ऐसी चीज़ों को अपनी रसोई के अंदर रखिए। और मुझे उम्मीद है कि आप बच्चों की कम से कम सेहत को जो है बचाने में कामयाब हो जाएंगे और उनको ज़बरदस्ती मेडिसिन की तरफ आप नहीं धकेलेंगे। इसी के साथ भारत वंदे मातरम।